Giriraj Singh रोज कुछ न कुछ बोल रहे हैं, बड़ा बड़ा टीक लगा करके। लेकिन जो मूल समस्या है इंसान का, उससे ध्यान भटकाने के लिए ये जो है सांप्रदायिकता का जो नशा है, इन्होंने न बेरोजगारी के खिलाफ कोई कार्रवाई किया, न किसानों का आमदनी दुगना किया, न गरीबी को हटाया, जो परेशानी है लोगों की उसको जो है दूर किया। होम मिनिस्टर का यही काम है क्या? अभी जो गुजरात का चुनाव हुआ, उस चुनाव में अमित शाह ने क्या कहा? उन्होंने ये कहा कि 2002 में नरेंद्र भाई ने जो उपद्रवी ताकतें थे उनको इस तरह से कुचल दिया कि अब जो है कभी सर उठाने लायक नहीं रहेंगी। क्या था भाई 2002 में? वहाँ गोधरा के बाद जो है जो कुछ हुआ वो तो सबको विदित है। तो इनका जो है वही एक आधार है। इन्होंने न बेरोजगारी के खिलाफ कोई कार्रवाई किया, न किसानों का आमदनी दुगना किया, न गरीबी को हटाया, जो परेशानी है लोगों की उसको जो है दूर किया। यहाँ तक कि आप देखिएगा जिस तरह से नोटबंदी किया, जिस तरह से मैंने कोरोना पीरियड में लॉकडाउन किया पूरे देश का, उसका क्या असर पड़ा है देश पर। तो अब ऐसी हालत में जनता के सामने क्या उपलब्धि लेकर के ये जाएंगे? तो हर जगह यही कार्रवाई हो रही है, हिंदू और मुस्लिम, हिंदू और मुस्लिम, इसके अलावा कुछ हो नहीं रहा है।
bihar में
bihar, bihar में या bihar के बाहर जहां भी है, देखिए बंगाल में भी हुआ, हावड़ा में दंगा हुआ, अब देखिए कर्नाटक में हिजाब को लेकर के क्या क्या हंगामा हुआ। तो हर जगह दिखाई दे रहा है। अभी महाराष्ट्र में हुआ, जो पहले औरंगाबाद कहा जाता था अब उसको संभाजी नगर कहा जाता है, वहाँ उसी तरह से हुआ। तो ये पूरे देश में सांप्रदायिकता का माहौल जो है बना हुआ है, उसी का असर bihar में है। आरएसएस के लोग, विश्व हिंदू परिषद के लोग, मैंने गांव-गांव में, गली कूचे में, हर मोहल्ले में, गरीबों के, का, के मोहल्ले में जाके वहाँ लोगों को संगठित कर रहे हैं। आप देखिए कि पहले इतना पूजा होता था क्या? अब तुलसी जयंती मनाया जा रहा है, तो हनुमान जयंती मनाया जा रहा है, तो कौन जयंती मनाया जा रहा है? यहाँ गरीबी की बात नहीं हो, bihar इतना पिछड़ा राज्य है, यहाँ उसका सवाल नहीं उठाते हैं लोग। परिवार का परिवार आत्महत्या कर ले रहा है, इसका सवाल नहीं उठ रहा है। बलात्कार हो रहा है छोटी छोटी बच्चियों के साथ, सड़क पर लड़कों के, लड़के छेड़खानी करते हैं लड़कियों का, उनका गार्जियन बोलता है तो उसका मर्डर हो जा रहा है। इन सवालों को अपोजिशन नहीं उठा रहा है, भारतीय जनता पार्टी के लोग नहीं उठा रहे हैं। क्या सब एक ही बात हो रहा है। बचौल ठाकुर रोज कुछ न कुछ बोल रहे हैं, Giriraj Singh रोज कुछ न कुछ बोल रहे हैं, बड़ा बड़ा टीक लगा करके। लेकिन जो मूल समस्या है इंसान का, उससे ध्यान भटकाने के लिए ये जो है सांप्रदायिकता का जो नशा है, जिस नशा के वजह से जो असलियत है वो असलियत आदमी देख नहीं पा रहा है, वही इनका ताकत है, वही उनका आधार है।
आप लोग को कितना नुकसान होगा जिस प्रकार से अभी चल रहा है?
देखिए, हम लोग का नुकसान क्या होगा ये हमारी और आपकी बात नहीं है, देश की बात है।
एक बंटवारा देश दे, देख चुका है हिंदू मुसलमान के ही चक्कर में। और उस समय जो है मोहन भागवत जी कहते हैं कि वो बंटवारा गलत हुआ, जबकि उस बंटवारे में इन लोगों का भी सहयोग था। ये लोग भी जो है उसी समय नारा चला था कि साहब जो जिनकी पुण्य भूमि जो है इस देश में नहीं होगी वो एक नंबर के नागरिक नहीं माने जाएंगे। यानी मुसलमान और ईसाई ये दो हैं जिनका पुण्य भूमि जो है हिंदुस्तान में नहीं है, हिंदुस्तान के बाहर है।